तो सबी लोग आ गए हैं और सबी लोगों के तैयारी कैसी चल रही है तो इसका आकलन जो है वो आज हो जाएगा आज यूनिट 10 का टेस्ट है और कई दिरों के बाद ही आपका टेस्ट जो है यह हो रहा है तो आप लोगों में तैयारी तो अपनी कर दी दी होगी आज कुल 50 प्रस्ण जो है वो आपके यहां टेस्ट में लिये जाएंगे थोड़ा सा हम जल्दी ही करेंगे ताकि 50 कुश्चन जो है वो आप फूरे कर सकें 50 में से कितने कुश्चन के आंसर आप दे पाते हैं बाद में आपको बताना है क्योंकि मैं सभी के कमे सकें चलिए कोश्चन वन है राजिस्थान में गोडला त्योहार कम मनाया जाता है राजिस्थान में गोडला त्योहार कम मनाया जाता है श्रावन सुपल अस्टमी को श्रावन कृष्ण अस्टमी को चैत्र कृष्ण अस्टमी को और वहाद्र पद सुपल अस्टमी को तो इ कि आंसर जो होगा वो होगा चैत्र कृष्ण अस्टमी ठीक है यदि आपने सही आंसर दिया है तो अपने आपको एक मार्थ से देते जाईए और बिल्कुल लिखते जाईए कि कितने आंसर आपके सही जाते है पुश्यन टू विक्रम संबत अंशार क्योहारों के आने का क्रम ह गनेश चतूर्थी, दीपावली, क्रिष्ण जन्मास्टमी और गनगोर तो यहां देखिए चारो आप्शन को बहुत धिहान से ही देखिए कि सबसे पहले कौन सात्य होआ राता है उसके बाद कौन सा आता है और उसके बाद कौन सा आता है ठीक है गनेश चतूर्थी, दीप पावली, क्रिष्ण जन्मास्टमी और गनगोर थोड़ा सा टाइम आपको देदेती हूं तो कि हाँ थोड़ा सा को टाइम चाहिए चलिए यदि आपने याद किया है तो आप मैं आंसर देख लिया होगा आप देख लिजे इसका सही आंसर गनगोर चैत्र में आता है सबसे पहले उसके बाद क्रिष्ण जन्मास्टमी फिर गनेश चतुर्थी और बाद में कार्थि को दीपाव दी ठीक है ये क्या है इंता सही ग्रम है जैपूर में तीज की सवारी किस महा में निकाली जाती है जैपूर में तीज की सवारी किस महा में निकाली जाती है वैसात में भाद्रपद में, चैत्र में या श्रावण में, जैपूर में तीज की सवारी किस माहा में निकाली जाती हैं। तो जिनको आता है वो तो टाइम ही नहीं लगाते हैं, विल्कुल सही आंसर दे देते हैं, चलिए। और जिनके नहीं सही हैं, वो भी देख लीजिए श्रावण में, ठीके, जैपूर में तीज की सवारी श्रावण माहा में निकाली जाती है। नेक्ट देखिए, कुश्यन 4, खेजडी व्रक्ष की पूजा किस पर्वपर की जाती है। तो इसका सही आंसर क्या होगा। थोड़ा सा पटापट से आप आंसर देनी की कोशिश करें, क्योंकि हमें 50 कुश्यन करने हैं। तो आंसर जो है वो बिलकुल सही है, सभी का ही सही है, 10 एरा। चलिए, वेरी गुड़, गुप्त कालिन सिक्कों का सबसे बड़ा भंडार कहां से प्राप्त हुआ। बयाना से, बैराट से, आमिर से या अलवर से। आंसर क्या है इसका? बिलकुल आंसर जो है बयाना। नेक्स्ड, कुष्यंग 6. राजिस्थान की बड़ी तीज कम बनाई जाती है। चोटी तीज देखी हमने अभी, बड़ी तीज कम बनाते है। क्योहारों में से एक कुष्यंग आपके एक्जाम में आएगा ही। तो बिल्कुल सही अंसर भादरपद सुपल तृत्तिय जिन बच्चों को लगता है कि स्पीड जो है वो बहुत धीरे है तो देखिए कुछ बच्चे जो हैं जिनको थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है ओप्चन को देखने में ठीक है महावीर जयनती कब मनाई जाती है श्रावन क्रश्न तृत्तिय को चैतर सुपल तृत्तिय को भादरपद सुपल तृत्तिय को या आशान क्रश्न तृत्तिय को महावीर जयनती जो है वो कब मनाई जाती है शावन में चैतर में भादों में या आशान में कब मनाई जाती है आंसर है इसका चैत्र की सुक्ल त्रत्य को मनाई जाती है। नेक्स्ट पटापट से देखिए निम्न में से कौन सी प्रथा विवाह समारों से सम्मंद नहीं है। विवाह समारों से बडार, कन्यादान, पानीवाडा या बरी कन्यावन। आज मैंने कुछ नई प्रस्ण जो हैं वो भी लेकर आई हूँ। तो देखिए यहाँ पर देखिए पानीवाडा पानीवाडा जो है वह है विवाह समारों से सम्मंद नहीं है। इसके अलावा वडार, कन्यादान, बरी कन्यावन। यह सभी शादी जो होती है विवास हमारों उससे सम्मंद नहीं है। नेक्स्ट हैं कट पुतली किससे निर्मित होती है। किससे बनी होती है कट पुतली। कास्ट से, धातू से, कागज से, या मिट्टी से। बहुत ज्यादा एजी कुश्यन है और सभी इसका अंसल सही देगे। कट पुतली किससे बनी होती है धातू से, कागज से, मिट्टी से या कास्ट से। तो सबका सही है ये तो कास्ट से नेक्स्ट देखिए वीर विनोद पुस्तक के रचियता कों थे तो आंसर क्या है इसका? विलकुल आंसर जो है श्यामल्दास चलिए तो आज सभी की तयारी जो है बहुत अच्छी ही है गड़ बीठली दुर्ग है कहां पर है ये बुंदी में अजमेर में आमेर में या जोदपूर में गड़ बीठली दुर्ग है ये दुर्ग कहां पर है तो सही आंसर है अजमेर में Next देखिए 12 questions चुमपा नामक अबूशन कहां पहना जाता है दान्त में, कमर में, कान में या गर्दन में कहां पहनेंगे चुमपा नामक अबूशन अबूशन का वीडियो जो है वो मैंने बनाया था आप लोगों ने देखा भी होगा चुम्पा नामक अबूशन जो है वो है कहां पहनते हैं तो इसमें तो टाइम ही नहीं लगेगा आंसर क्या है इसका दात में इसके बारे में बहुत अच्छे से पढ़ाया भी है मैंने कि इतिहाज प्रशिद सिवाना दुर्ग किस जिले में इस्तित है चितोड में, बाड मेर में, भरतपुर में या जैसल मेर में तो आंसर जो है विल्कुल सही आंसर जो है वो है बाड मेर दिसिवाना दुर्ग बाड मेर जिले में इस्तित है नेक्स्ट है जैपूर के हवा महल में कितनी खिड़कियां है जैपूर में हवा महल है सवाई प्रताप सिंग ने निर्मान करवाया तो इसमें खिड़कियां कितनी है 953, 935, 861 या 856 तो सही आंसर है जैपूर के हवा महल में 953 खिड़कियां है तो जिन पच्चों का सही है वो अपने आपको एक मार्क्स देंगे और उनके लिए तो वेरी गुड है और जो बच्चे नहीं दे पा रहे हैं तो आपकी जो राजिस्थान का हिस्ट्री और कल्चर चैप्टर्स जो है वो पढ़ाये जा रहे हैं उनको आप बहुत ध्यान से पढ़िए यदि आप इनके आंसर नहीं दे पा रहे हैं नेक्स्ट है किस सिलालेक में चोहानों को बत्स्तो गोत्र ब्रहामन कहा गया किस सिलालेक में चोहानों को बत्स्तो गोत्र कहा गया चीरवा सिलालेक, विजोलिया सिलालेक, श्रिंगरिशी का सिलालेक या अपराजित का सिलालेक तो इसका सही आंसर जो है वो क्या है चैनल पर मैं पढ़ा रही हूँ राजिस्थान का इतिहास और संस्क्रति यदि आप पढ़ रहे हैं उसको बहुत ध्यान से तो इन कुश्यन्स को आप कर पाएंगे बहुत ही easy way में ठीक है और अभी हम पढ़ेंगे तो आपके सारे कुश्यन जो है वो clear हो जाएंगे तो आंसर जो है वो इसका होगा विजोलिया सिलालेक नेक्स्ट है तिमडिया पहना जाता है तिमडिया कहां पहनते हैं पुर्सों द्वारा बाजू में महलाओ द्वारा गले में महलाओ द्वारा ललाट पर यह पुर्षों द्वारा हात पर तिमडिया जो है वो कहां पहना जाता है तो देखिए तिमडिया जो है वो महलाओं द्वारा पहना जाने वाला आपूशन है अब आपके A और D जो है वो तो रॉंग हो जाते हैं अब आप फटाफट से बताईए इसका सही आंसर हो तो इसका सही आंसर जो होगा जो की सही है बिलकुल और बच्चे जो है वो पटाफट से आंसर देवी देते हैं क्योंकि तैयारी बहुत अच्छी की आपने महलाओं द्वारा गले पर पहना जाता है तिमडिया करवा चौथ कब मनाया जाता है? करवा चौथ कब मनाया जाता है? तो देखिए थोड़ा सा आइडिया लगाएंगे यदि नहीं पता है जो लड़कियां है उनको तो पता ही होता है लेकिन जो लड़कियां है उनको थोड़ा सा देखना है चौथ करवा चौथ चौत ही यानी चतुर्थी, तो इहां पर एक ही option है, option D, कार्ति क्रश्न चतुर्थी गो राजिस्थान में असोक की अभिलेग कहां से प्राप्त हुए हैं बजली से विजॉलिया सिलालेख, वेयराट से या बुझकुला से तो कहां प्राप्त हुआ था? असोक के सिलालिक, असोक का अभिलेक राजिस्थान में असोक का अभिलेक जो है वो कहां प्राप्त हुआ था? तो ये कोश्चन जो है वो हम कई बार कर चुके हैं और ये तो आपको याद है और सभी को याद है तो राजिस्थान में एक मात्र जगे है बैराथ ठीक है विराथ नगर नेक्स्ट है अभिलेग जो महाराणा कुम्बा के लेखन पर प्रकास डालता है वो कौन सा है कुम्बलकर प्रसस्ती, कीर्तिस्तम प्रसस्ती, राज प्रसस्ती और जगनात राय प्रसस्ती अब ध्यान क्या देना है कि महाराना कुम्बा के लेखन पर प्रकास डालने वाली कौन सी प्रसस्ती है। अब यहां थोड़ा सा confusion रहता है, तो देखिए याद कर लीजिए तंसे और जिन्होंने किया है, तो उनके लिए तो बहुत ही अच्छी बात है। और जो नहीं कर पाए हैं यहां confused हो रही है, आंसर देखिए, अब याद कर लीजिए कि महाराना कुम्बा के लेखन पर प्रकास डालता है कीरती इस्तंब प्रसस्ती। ठीक है कौन सा कीरती इस्तंब प्रसस्ती। देख्ट है, दाबू प्रिंट के लिए प्रशिद्ध है गाउं अकोला, गाउं मौलेला, प्रताबगड या हर्जी गाउं। दाबू प्रिंट के लिए प्रसिद्ध है गाउं अकोला, गाउं मौलेला, प्रताबगड या हर्जी गाउं। आंसर जो है वो होगा गाउं अकोला। नेक्स्ट देखिए महाराण कुम्भा द्वारा रचित ग्रंत संगीत राज। कितने कोशों में विभाक्त है महाराण कुम्भा द्वारा रचित ग्रंत का नाम है संगीत राज। ठीक है? आपने पड़ा है संगीत राज ये संगीत मिमान साथ. उसमें संगीत राज में कितने कोश्ट हैं? 6, 8, 5 या 4? तो आंसर जो है वो इसका क्या है? 5. टो अंसर क्या है? बिलकुल आंसर जो है सुर्यमल मिश्रण चीक है चलिए कमेंट के उपर में ध्यान जो है वो नहीं दे पाती हूँ तो आप लोग सही रखिए और मैं बाद में सभी के कमेंट पढ़ूँ गई दामणा नामक अबूशन कहां पहना जाता है दामणा अंगुली में हाथ में कान में या नाक में अगुली में हाथ में कान में या नाक में आज की जो कुशों है वो most important है इन 50 कुशों को आप बिलकुल रट लेना बहुत अच्छे से दाम्रा नामक अभूशन कहां पहना जाता है अंगुली हात नाक कान आंजर क्या है अंगुली में ठीक है जैपुर मीनाकारी का एक प्रिसिद्ध इस्थल है इस कला को लाने का श्रीक किसको जाता है राम सींग को, मान सींग को, जै सींग को या राज सींग को जैपुर, मैं मीनाकारी लाने का श्रे जो है, किसको जाता है? तो आंसर जो है, वो क्या है? सही आंसर है, मानसीन को. पसू पक्षियों को किस चितर सैली में विशे सिस्थान ताप्त हुआ है? पसू पक्षियों को किस चितर सैली में विशे सिस्थान ताप्त हुआ है? विकानेर में, किशनगड में, बूंदी में या नाथ द्वारा में? देखिये, जो आपको question answer series दी गई है, यदि आपको उनको ध्यान से पढ़ रहे हैं, तो सभी के answer आपको सही दे पाएंगे, क्योंकि उनको ही मैंने थोड़ा सा गुमा कर आपको पूछ लिया है, ठीक है? कई बच्चे बोलते हैं, हमने तो 3 या 4 बार question answer series पढ़ ली, RBSC की, और हमने channel पर बहुत अच्छे से देख लिया, पिर भी नहीं question answer कर पा रहे हैं, तो मुझे नहीं पता, कि आप लोग किस तरीके से तैयारी कर रहे हो, क्योंकि मैंने एक भी line जो है वो छोड़ी नहीं है, बहुत अच्छे से मैंने question answer series करवाई है, पसू पक्षियों को किस चित्र सैली में विशे सिस्थान प्रार्प्त हुआ है, अब देखिए इसका answer क्या है, बूंदी, next देखिए, 26, मुहुनोत नैंसी का संबंध है, किस से संबंध है मुहुनोत नैंसी का, दयाल दासरी ख्यात, बांकी दासरी ख्यात, मारवाड रा परगनारी बिगत और प्रत्वीराज रासो, मुहुनोत नैंसी के, आपको दो बताय थे ग्रंत, कौन कौन से है, जिसमें से एक का नाम जो है वो यहाँ पर है, तो देखिए, नाम देखते ही पता लग जाता है, यहाँ पर मैं बिल्कुल बता देती हूँ इसका आंसर, पटापट से मारवाड रा परगनारी बिगत, तो लगबग सभी बच्चों का ही सही है ये तो, नेक्स्ट देखिए, राज प्रसस्ती किस जिले में इस्तित है, राज प्रसस्ती, तो नाम से ही दिख जाना चाहिए, राज प्रसस्ती मतलब महारान कुम्बा, जैपुर, चेतोडगर, अजमेर और राज सम्मत, राज प्रसस्ती किस जिले में इस्तित है, तो आंसर जो है वो क्या है? बिलकुल आंसर जो है राज सम्मन Next देखिए राजिस्थानी चित्रकला की मूल शैली किसे माना जाता है? मेवार शैली को, मारवार शैली को, आमेर शैली को या अलवर शैली को राजिस्थानी चित्रकला की मूल शैली यानी प्रारंबू किसे माना जाता है? मेवार शैली को, मारवार शैली को, आमेर शैली को या अलवर शैली को अब यहाँ confused देखिए इसका सही आंसर आंसर क्या है? मेवार सैली से ही माना जाता है राजिस्थानी चित्रकला का प्रारंबू यहाँ से माना जाता है मूल शैली नेक्स्ट देखिए धर्ती धोरारी इसका संबंद किस से है? मलिक मुहमद जैसी से, मानिक के लाल वर्मा से, केशरी सिंग से या कनया लाल सेठिया से धर्ती धोरारी धर्ती धोरारी का संबन किस से है? मलिक मुहमद जैसी, मानिक के लाल वर्मा, केशरी सिंग या कनया लाल सेठिया अब मलिक मुहमद जैसी तो नहीं है तो ये तो wrong है ठीक है अब आप बताएए इन तीनों में से तो answer जो है वो क्या होगा इसका कनहिया लाल सेठिया Next देखिए बातारी पुलवारी नामक ग्रंद के रचेता कौन है बातारी पुलवारी नामक ग्रंद के रचेता कौन है विजयदान देथा, विजय सिंग पतिक, मानिक के लाल वर्मा या शिवचंद भरतिया तो इसका सही answer जो है वो क्या होगा अब ये question जो है वो बिल्कुल मैंने नया डाला है तो शायद आप लोगों को नहीं पता होगा तो इसको मैं आपको बता देती हूँ इसका answer है विजयदान देथा चलिए नेक्स्ट देखिए निम्न मैंसे कौन सी डूणारी की उपबोली नहीं है कौन सी डूणारी की उपबोली नहीं है तोरावाटी, राजावाटी, नागर्चॉल या राठी तो ये question जो है वो उपबोलियों मैंसे है अभी हम राजिस्थान के जो कर रहे है हिस्टरी तो उसमें हम पढ़ेंगे ये रूणारी की उपबोली नहीं है तोरावाटी, राजावाटी, नागर्चॉल और राठी तो देखिए इसमें से जो सही answer है वो है राठी रूणारी की उपबोली नहीं है राठी इसको तो आप देखते ही बता देंगे प्रताप को, पते सींग को, होपाल सींग को या अमर सींग को. अब यहाँ पर दो कुश्यन है, केशरी सींग बारट द्वारा रचित क्या है, जेतावनी राचिमोटिया, और यह उन्होंने क्यूं लिखा था, किस महाराणा को रोका था दिल्ली दर्वार में जाने से. तो सबी का ही सही है ये तो, कि आंसर है पते सींग को. नेक्स्ट है, किस सास्त्री नृत्य का उद्वाव राजिस्थान से संबन्दित है, कथकली, कथक, कुचिपूरी या भरतनाट्यम. तो ये तो आपको देखते ही पता लग जाना चाहिए, इसका सही उत्तर. कितना अच्छे से मैंने आपको बताया था, जब मैंने ये चैप्टर आया था, लोग नृत्य के बारे में, तो सास्त्री नृत्य के बारे में भी मैंने आपको बताया था. अंसर है इसका कत्त. विजय सिंग का मूल नाम क्या था? नरेंदरनात, मूल शंकर, भूप सिंग या रामदास. तो यहाँ पर किसी ना किसी के मूल नाम हैं, तो इन सभी के आपको पता होने चाहिए. विजय सिंग का मूल नाम क्या था? अभी आपको ये बताना है. आंसर क्या है इसका? आंसर जो है वो रूप सेम है, ठीक है? सबका ही सही है और इन तीनों के किसके नाम है ये तो वो भी आपको याद रहने चाहिए गवरी देवी किस गायन सैली से सम्बंदित थी? गवरी देवी मांड से, थुमकी से, ताल बंदी से या लंगा से? गवरी देवी किस गायन सैली से सम्बंदित थी? तो इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? आंसर होगा मांड से. नेक्स्ट देखिए Annals and Antiquities of Rajasthan इसके लिखक कौन है Colonel James Todd जो की हाल ही में हमने कल के या परसों की वीडियो में ही पड़ा था तो ये पॉलिटिकल एजेंट थे Colonel James Todd कहां के जैपूर या जोदपूर स्टेट के कोटा या भूंदी स्टेट के विक्का नेर एवं जोदपूर स्टेट के या पक्षमी राजपूर्ट स्टेट के तो 1857 की क्रांती के समय हमने डिसकस किया था ये आंसर जो है वो क्या होगा इसका Annals and Antiquities of राजिस्थान के लेकर Colonel James Todd पॉलिटिकल एजेंट थे कहां के थे ये तो आंसर जो है वो इसका सही होगा आंसर Option No.D. पक्षमी राजपूर्ट स्टेट के Next है निम्ने में से किसने राजिस्थान की बहु रूपिया कला को विदेशों में प्रदर्शित किया जानकी लाल ने, देवी लाल परमार ने, उर्षोत्तम जी ने या महाराणा कुम्बा ने किसने राजिस्थान की बहु रूपिया कला को विदेशों में प्रदर्शित किया तो सही आंसर जो है वो होगा जान की लान नेक्स्ट है हर्टूंडी जो अजमेर में हैं यहां गांधी आश्रम की स्थापना की किसने कीती गांधी आश्रम की स्थापना मानिक के लाल वर्मा ने जमना लाल बजाज ने हरी भाव उपाध्याय ने या अर्जुन लाल सेठी ने यह कुश्चन राजिस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व मैं से है तो बिल्कुल आंसर जो है क्या है सही आंसर है हरी भाव उपाध्य है Next देखिए कुश्चन 39 सोतंतरता सैनानी वा सही जागरमल गोपा कहां के निवासी थी फटा फट से बताना है भीका नेर के, जैसल मेर के, जोदपूर के या अजमेर के भीका नेर के, जैसल मेर के, जोदपूर के या अजमेर के सहीद सागरमल गोपा तो देख लिजिए आंसर जैसल मेर Next है 40 कुश्चन सन 1947 इस्वी में बीर वाला काली बाई किस घटना से सहीद हुई थी कब्ज कांड में, डावरा कांड में, रास्ता पाल कांड में या पुनवाडा कांड में तो यह RBSC की बुक में से ही है कुश्चन कहीं बाहर से नहीं है ठीक है? तो अभी तक तो देखिए 6 से 10 तक यहां से ही प्रस्णों जो हैं वो आपके पूछे गए हैं एक्जाम में भी यही होने वाला है अभी हम राजिस्थान का इतिहास और कल्चर की यह बुक जब पढ़ लेंगे तब आप विल्कुल परफेक्ट हो जाएंगे एक भी कुशन आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपको नहीं आता है अंसर जो है वो है रास्तापाल कांड में नेक्स्ट है बागड की गांदी किस जिले के रहने वाले थी अब याद होना चाहिए बागड बागड किसको बोलते हैं बास्वाडा और डूंगरपूर को यहां के गांदी किस जिले के रहने वाले थी बास्वाडा के जैपूर के डूंगरपूर के या उदैपूर के तो आप देखिए, यहाँ पर जयपूर और उदेपूर, यह तो हो ही नहीं सकता, तो आप क्या बताना है आपको बासवाड़ा और दुंगरपूर, पागड के गांधी किस जिले के रहने वाले थे, बासवाड़ा के थे या दुंगरपूर के थे? तो सही आंसर जो है, वो क्या है? आंसर है ब्रूंगर्टू नेक्स्ट पोट्टी टू कुशन है, राजिस्थान के प्रसितिक क्रामतिकारी संगठन हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिकन एस्थापना की? किसने की? जौला प्रशार सर्मा, विजया सिंग पतिक, अर्जुनलाल सेथी, केशरी सिंग बारहर किसने की थी हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिकन एस्थापना की? यह कुशन प्रजामंडल से है, जो की वीडियो मैंने डाला था, यदि आपने नहीं देखा है, तो आप उसको देखिएगा, छोटा सा वीडियो है, आंसर जो है, वो क्या है इसका सही? देख लीजिए इसका आंसर है, जौला प् ग्रंथ, शिला लेख, हतियार या काव्यपार्ट, सुपास नह चरित्रम आंसर जो है, वो यह है इसका चित्रित ग्रंथ राजिस्थान की पढ़ चित्रकारी चित्रकला के किस स्कूल से जुड़ी है, जैपुर से, कोटा से, मेवाड से या बीकानेर से आंसर इसका, क्या हो रहने वाला है सही? तो देखिए, जो आंसर सही दे रहे है, लेकिन जो नहीं दे पा रहे हैं, तो बिल्कुल परिशान ना हो आप दुबारा से, अभी आपके पास बहुत टाइम है, एरबी एससी की चैनल पर ढाली हुई है, 6 से 10 तक की कंप्रीट हिस्ट्री, पॉलिटी, जोग्रफी वो भी आपकी पूरी होने वाली है, ठीक है, इसके साथ ही राजिस्थान का इतिहास और कल्चर बुक जो है, वो भी स्टार्ट हो चुकी है, अंसर है इसका, मेवार, नेक्स्ट है, 45, मूमल चित्रकला किस चित्रकला सैली से संबंदित है, विकानेर सैली से, भूंदी सैली से, किसनगड सैली से या जैसलमेर सैली से तो सही आंसर जो है, वो है इसका, जैसलमेर सैली जिम्न में से कौन सा तत्वाद्य यंत्र नहीं है रवाज, सितारा, चोतारा या जंतर कहीं पर सतारा भी होता है रवाज, सितारा, चोतारा या जंतर अब ये कुश्चन किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए तत्वाद्य यंत्र जिनमें तार लगे होते हैं रवाज, सितारा, चौतारा या जंदर तो आंसर जो है वो इसका, देखिए आंसर है सितारा Next है 47 नोटंकी किस शेत्र का प्रशिद्द लोकनाटे है? पाली का, उधैपुर का, पारा का या भरत्पुर का नोटंकी जो है वो लोकनाटे किस शेत्र का है? तो इसका आंसर जो है वो क्या है? आंसर है इसका भरतपुर का Next है पढ बाचते समय किस वाधियंत्र का प्रियोग किया जाता है पढ बाचते समय रावण हत्ता का, मादल का, होल का या सारंगी का तो यहाँ पर किसी का नाम नहीं लिया गया है कि किसके समय में ये वाली फण जो है वो बाची जाती है और वाधियंत्र का प्रियोग होता है। यहाँ पर किवल पूचा है कि फण वाचते समय किस वाधियंत्र का प्रियोग करते हैं। रावण हत्ता, मादल, ढोल या सारंगे। अब देखियो, ढोल और मादल का तो करेंगे नहीं, बढ़ बाचते समय। किसका करेंगे? आंसर क्या है? रावण हत्ता। Next है 49. किसे मरू भूमी की कोकिला कहा जाता है? गवरी देवी को, बन्नो बेगम को, अल्लाह जिलाई बाई को, या मांगी बाई को किसे मरू भूमी की कोकिला कहा जाता है? आंसर जो है वो यह है इसका कि अल्लाह जिलाई बाई, इन्हें मरू भूमी की कोकिला कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए आज का विल्कुल अंतिम प्रश्म, राजिस्थान संगीत संस्थान कहां इस्तित है, पता होना चाहिए आपको राजिस्थान संगीत संस्थान कहां इस्तित है, जैपुर में, जोदपुर में, कोटा में या उधैपुर में, तो कहां इस्तित है, राजिस आंसर जो है वो क्या है इसका आंसर है जैपोर ठीक है तो इन 50 में से जिस बच्चे ने 45 नंबर लिये हैं या उससे ज़्यादा लिये हैं तो उसकी तैयारी तो इतनी अच्छी है बहुत अच्छी है ठीक है और जिनके नहीं आ पाए हैं तो उनको भी बिल्कुल भी परेशान ही होना है अभी आप लोगों के पास बहुत टाइम है आराम से चीजों को पढ़िए जहां से भी पढ़ रहे हैं आप बुक से पढ़ रहे हैं बुक से पढ़िए चैनल से पढ़ रहे हैं चैनल से पढ़िए ठीक है लेकिन आपको यह करना है चलिए इस मिलते हैं नेक्स्ट